जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे B.S Sharma Bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, सावन का महीना अति पवित्र महीना होता है। सावन के महीने में भगवान शिव जी की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, सावन का महीना समाप्त होने से पहले ही अगर आप अपने घर में और घर के दरवाजे पर ये चीज फेंक देते हैं तो आ घर के सभी प्रकार के वास्तु दोष दूर हो जाते हैं, नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। अगर किसी के बंधन के द्वारा संतान प्राप्ति में, पुत्र प्राप्ति में, धन प्राप्ति में रुकावट आ रही है, वो रुकावट दूर हो जाती है। अति श्रेष्ठ पुत्र संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। दोस्तों, सावन के महीने में वैसे किसी भी दिन इस उपाय को कर सकते हैं, परंतु 22 अगस्त से पहले पहले इस उपाय को जरूर कर लेना चाहिए। दोस्तों, उस उपाय की हम जानकारी दे रहे हैं। इस उपाय को आप श्रद्धा विश्वास के साथ में किसी भी दिन कर सकते हैं, पर विशेष करके अगर ये आप सोमवार, शनिवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार इन दिनों में करें तो ज्यादा अच्छा रहता है। पर वैसे दोस्तों, सावन के सभी दिन पवित्र होते हैं। दोस्तों, आपको करना यह है कि आपको किसी भी दिन श्रद्धा भक्ति के साथ में स्नान करने के बाद में भगवान श्री हरि विष्णु के सामने बैठ जाना है। लक्ष्मी नारायण की फोटो के सामने बैठ करके एक तांबे का लोटा लें। उस तांबे के लोटे में आपको करना यह है कि जल भरना है, सादा जल भर के उसमें जो है थोड़ी सी हल्दी डाल दें और थोड़ी सी गंगा जल डालें। गंगा जल हल्दी डाल करके भगवान विष्णु के सामने बैठ करके आप भगवान विष्णु को जो है चंदन का टीका लगाएं और माता लक्ष्मी को हल्दी में थोड़ी सी रोल या कुमकुम डाल करके टीका लगाएं। फिर आपको जो है लोटा सामने रख करके दीपक जला करके आपको संतान गोपाल मंत्र का एक माला जाप करना है। आपको जाप करना है देव की सुत गोविंदा वासुदेव जगतपते देवी में तनयम कृष्ण त्वामहं शरणं गता। और इसका नहीं पर कर पाते हैं तो आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस द्वादशाक्षर मंत्र का ही जाप कर सकते हैं। एक माला जाप करके फिर आपको जो है अपनी प्रार्थना करनी है। प्रार्थना करके उसके बाद में उस जल को जो है आप अपने घर के सभी कमरों में छिड़काव करें। जो हल्दी का गंगा जल डाल के आपने जल बना रखा है, पूरे कमरों में छिड़काव करके बचा हुआ जो जल है वो आपको दरवाजे पर डालना है, क्योंकि दोस्तों दरवाजे के द्वारा ही रिद्धि सिद्धि लक्ष्मी एवं सुख संपत्ति का आगमन होता है।
इसलिए दरवाजे को हम सबसे प्रथम महत्व देते हैं। दरवाजे पर इसका छिड़काव ज़रूर करें और छिड़काव करके आप जो है तांबे के लोटे के सारे पानी को छिड़क के, ये पूरे दरवाजे पर छिड़क करके फिर दरवाजे पर एक दीपक चौखट के पास जला दें। दोस्तों, इसे दिन के किसी भी समय कर सकते हैं। केवल इस उपाय को करने से घर की सभी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी और आपको जो मनोवांछित पुत्र संतान प्राप्ति का वरदान प्राप्त होगा, उसमें जो रुकावट है वो दूर होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा। जय श्री।